उत्पादन घटने से फिलीपींस में चावल का बढ़ सकता है आयात। दरअसल दक्षिण पूर्व एशिया देश फिलीपींस में इस वर्ष चावल का आयात बढ़ने के आसार हैं, क्योंकि वहाँ घरेलू उत्पादन में उम्मीद से अधिक गिरावट आने की आशंका है। इसके चलते फिलीपींस वैश्विक बाजार में चावल का सबसे बड़ा खरीदार बना रहेगा। उधर अमेरिकी कृषि विभाग की विदेश कृषि सेवा की एक रिपोर्ट के अनुसार चालू साल के दौरान फिलीपींस में चावल का आयात बढ़कर इकतालीस लाख टन पहुँचने का अनुमान है, जो पहले लगाए गए अनुमान उनतालीस लाख टन से दो टन अधिक है। दरअसल फरवरी में उनतालीस लाख टन चावल के आयात का अनुमान लगाया गया था। वहीं अब साल 2023 के दौरान फिलीपींस में 36 लाख टन चावल का आयात हुआ था, जो चालू साल में 5 लाख टन या 14 फीसद कह सकते हैं कि बढ़कर 41 लाख टन तक पहुँच सकता है। वहीं पहले साल 2024 में विश्व स्तर पर 523 लाख अस्सी हजार टन चावल के आयात का अनुमान अमेरिकी कृषि विभाग की विदेश कृषि सेवा के द्वारा लगाया गया था, जिसे अब बढ़ाकर 533 लाख टन निर्धारित कर दिया गया है। उनका कहना है कि फिलीपींस के साथ साथ इंडोनेशिया को भी चावल का आयात बढ़ाने की आवश्यकता पड़ेगी। फिलीपींस चावल का सबसे बड़ा आयात देश बना रहेगा, जबकि इसके बाद इंडोनेशिया, चीन और यूरोपीय संघ का नंबर रहेगा। अफ्रीकी देश भी विशाल मात्रा में चावल का आयात करते हैं और अन्य क्षेत्रों में इसका अपेक्षाकृत कम आयात होता है। उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार जनवरी फरवरी 2024 के दो महीने के दौरान फिलीपींस में सात लाख अट्ठाईस हजार टन से कुछ अधिक चावल का आयात हुआ है, जिसमें वियतनाम से आयातित चावल की भागीदारी सबसे ज्यादा तीन लाख इक्यानवे हजार टन रही है। वियतनाम पिछले कई सालों से फिलीपींस को सबसे अधिक चावल की सप्लाई करने वाला देश बना हुआ है। वहीं यूएसडीए ने फिलीपींस में चावल का उत्पादन अनुमान 125 लाख टन से घटाकर 123 लाख टन तय कर दिया है। Bureau report, market times TV.